Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे worksheet number thirty four for class eight social science की ये worksheet है जो आपके लिए fifteen February two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet का टॉपिक रहेगा the making of the national movement eighteen seventies to nineteen forty seven. So ये चैप्टर हमारा कंटिन्यू है, इसी को हम आगे करेंगे। सो लास्ट worksheet में हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में पढ़ा था। आज की worksheet में हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है, दांडी मार्च है, वो सब पढ़ेंगे। Worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए। So let's start towards civil disobedience movement. When the non cooperation movement was over, जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट खत्म हो गया, Gandhi ji follower stress the Congress must undertake constructive work in rural areas. So Gandhi ji के फॉलोअर्स थे, उन्होंने स्ट्रेस दिया कि कांग्रेस जो है उसको constructive work in the rural areas, ठीक है, उसके ऊपर फोकस जो है कंस्ट्रक्टिव वर्क के ऊपर फोकस करना चाहिए रूरल एरियाज में specially. Other leaders such as Chittaranjan Das, Motilal Nehru argue that the party should fight election to the council and enter them in order to influence government policies. Motilal Nehru, Chittaranjan Das जैसे जो नेता थे, उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि जो काउंसिल के इलेक्शन होते हैं, ठीक है, उसमें उनको पार्टिसिपेट करना चाहिए ताकि उसमें पार्टिसिपेट करके और वो इलेक्ट हों और फिर वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करें और वहाँ से गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाएं। Two important development of the mid nineteen twenty were the formation of Rashtriya Swayamsevak Sangh and Communist Party of India. तो नाइनटीन ट्वेंटी में मेन जो है टू इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई, कम्युनिस्ट पार्टी का हुई और स्वयंसेवक संघ जो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बना। The revolutionary nationalist Bhagat Singh too was active in that period. तो उस टाइम में भगत सिंह जो है वो भी बहुत एक्टिव थे, ठीक है। The decade, बहुत सारे लोग उनके साथ भी जुड़े हुए थे। The decade closed with the Congress resolving to fight for the Purna Swaraj और complete independence in nineteen twenty nine under the presidentship of Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru की प्रेसिडेंट जो है प्रेसिडेंटशिप में क्या हुआ, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज और कंप्लीट इंडिपेंडेंस का प्रस्ताव पास किया नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में। Consequently, Independence Day was observed on the twenty-sixth January nineteen thirty all over the country. और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस में बेटा पूरे देश में जो है इंडिपेंडेंस डे मनाया गया, क्योंकि पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव जो है कांग्रेस ने पास कर दिया था। बट इतना आसान नहीं था कि केवल प्रस्ताव पास होने से जो है स्वराज मिले। उसके बाद भी देखिए बहुत टाइम बाद हमें सत्रह साल बाद जो है फिर हम इंडिपेंडेंट हुए। Purna Swaraj would never come to its own, it had to be fight for. तो ये ऐसे ही नहीं मिलनी थी, इसके लिए लड़ना था। In nineteen thirty Gandhi ji declare that he would lead a march to break the salt law. तो उस समय जो है सॉल्ट के ऊपर एक कानून बनाया गया था, ठीक है, तो जिसको जो है एक बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो पाप माना गया।
उन्होंने गांधी जी ने उस जो सॉल्ट लॉ था उसी को जो है मेन अपना हथियार बनाया। State had a monopoly on the manufacture and salt sale of salt. Mahatma Gandhi along with other nationalist reason it was a sinful to tax salt since it is was an essential item of our food. तो ये जो है महात्मा गांधी और सभी जो नेशनलिस्ट थे उन्होंने रीज़न दिया कि सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगाना ये एक बहुत ही आप कह सकते हो पाप है, क्योंकि ये सबके खाने का एक असेंशियल आइटम है, तो इसके ऊपर टैक्स जो है वो नहीं होना चाहिए। Salt march related to general desire of freedom to a specific grievance shared by everybody and does not divide the rich and poor. और सभी लोग ये जब उन्होंने ये स्टार्ट किया सॉल्ट का मार्च जो है गांधी जी ने स्टार्ट किया, तो सभी लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया, चाहे वो रिच थे या पुअर थे। तो एक तरह से उनके बीच का जो आप कह सकते हो पार्टीशन के बीच का जो आ, उनके बीच आ, आप कह सकते हो खाई कह सकते हो, ठीक है ना, जो डिफरेंसेस थे रिच के और पुअर के बीच में वो एक तरह से यहाँ ख़त्म हो गए। The march to Dandi, तो डांडी जो है यात्रा की गई। Gandhi ji and his followers marched for over two forty miles from Sabarmati to the coastal town of Dandi. तो ये लोग जो है पैदल चल के गए साबरमती से coastal down town of Dandi. Dandi जो है कोस्टल टाउन था, ठीक है, यानी समुद्र के निकट जो था। Where they broke the government law by gathering natural salt. उन्होंने वहाँ पे गवर्नमेंट लॉ को तोड़ा, उन्होंने नेचुरल सॉल्ट जो है उसको लिया, found on the sea shore, समुद्र के तट से, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। And boiling sea water to produce salt, और जो है वाटर को बॉयल करके जो है उन्होंने क्या सॉल्ट को प्रोड्यूस किया, सॉल्ट को निकाला। पीजेंट ट्राइबल्स, ठीक है, and women participate in large number. तो सभी लोग, चाहे वो किसान थे या आदिवासी थे, वुमेन थी, सभी ने इसमें पार्टिसिपेट किया। Business federation publish a pamphlet on the salt issue, ठीक है, उन्होंने भी पैम्फलेट इशू किए। The government try to crush the movement through brutal action against peaceful satyagraha. तो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसने इनको एक तरह से आप कह सकते हो पीसफुल सत्याग्रह को दबाने की पूरी कोशिश की। Thousand were sent to jail, बहुत सारे लोग जेल में भेजे गए। The combined struggle of the Indian people bore fruit when the government of India Act of nineteen thirty five describe provincial autonomy and the government announce election to the provincial legislature. ठीक है, उसके बाद जो है ये फ्रूटफुल रहा कंबाइंड स्ट्रगल इंडियन पीपल का, ठीक है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में नाइनटीन थर्टी फाइव में उन्होंने क्या किया कि इलेक्शन जो है वो अनाउंस करवा दिए गए। In nineteen thirty seven the Congress formed government in seven out of eleven provinces, और कांग्रेस जो है वो इलेवन प्रोविंसेस में से सेवन जगह इलेक्ट हो गई, ठीक है। In September nineteen thirty nine after two year of Congress rule in the provinces the Second World War broke out. उसके बाद क्या हुआ, नाइनटीन थर्टी नाइन में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया। Critical of Hitler and Congress leader were ready to support Support the British war effort, but in return they wanted that India be granted after independence after the war. तो जो लोग थे उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ब्रिटेन का अपना हिस्सा था, अपना एक उसने पार्टिसिपेट किया था, तो वो जो है इंडियन जो पीपल थे उन्होंने उसको सपोर्ट करने की बात कही, लेकिन बदले में उन्होंने कहा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्या चाहिए, इंडिपेंडेंस जो है हमें दे देंगे, यानी आप इंडिया छोड़ के चले जाओगे। The British refuse to consider the demand of the Congress, और ब्रिटिश ने कांग्रेस की इस डिमांड को रिफ्यूज़ कर दिया। मिनिस्टर रिजाइन इन प्रोटेस्ट, और मिनिस्टर्स ने इसके विरोध में रिजाइन कर दिया। अभी हमने पढ़ा था ना ऊपर इलेवन में से सेवन जो है वो इलेक्ट हो गए, तो उन्होंने जो है क्या किया, उन्होंने रिजाइन कर दिया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फर्स्ट है, why did some of the Congress leader want to contest election. क्यों चाहते थे वो इलेक्शन? क्योंकि वो इलेक्शन करके और वो जो है पॉलिसीज़ में चेंज चाहते थे, ठीक है। पार्टी should, तो party fight election to the council, तो यहाँ से आप कर लेंगे, फाइट should को हटा दीजिए, पार्टी वांट टू फाइट, ठीक है बेटा, party want to fight elections to the council and enter them in order to influence government policies. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को वो चेंज करना चाहते थे, ठीक है। तो यहाँ से आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर लिख लेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है, When was the resolution of Purna Swaraj passed by Congress? What who was the president of Congress at that time? तो कब किया गया था पूर्ण स्वराज्य प्रस्ताव पास? ये किया गया था in nineteen twenty nine under the presidentship of Jawaharlal Nehru. तो आप जो है ये वाला आंसर लिख देंगे क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, Why did Gandhi ji choose salt to fight against the British? British जो है गांधी जी ने सॉल्ट को क्यों चुना ब्रिटिश के लोगों के खिलाफ जो है उनको खिलाफ लड़ने के लिए? तो बेटा उस समय कांग्रेस के ना जो इन्होंने क्या किया था, सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगा दिया था, तो उन्होंने जो है क्या किया, उन्होंने एक उसको सिनफुल एक्ट बताया। सो यहाँ पे यहाँ से आप करोगे it was Gandhi ji, ठीक है, यहाँ से करेंगे it was sinful to take salt since it was an essential item of our food, ठीक है, ऑफ फूड, our को छोड़ के ऑफ फूड। तो यहाँ से आप इसका आंसर कर देंगे कि ये ये बहुत ही असेंशियल आइटम था फूड का और इसके ऊपर टैक्स लगाना क्या था, पाप था, एंड ये जो इसीलिए उन्होंने सॉल्ट को चुना। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर है, How did Dandi March affect the freedom struggle of India? कैसे अफेक्ट किया फ्रीडम स्ट्रगल इंडिया के, ठीक है।
सो बेटा यहाँ से आप इसका आंसर लिखेंगे क्योंकि इसमें पीजेंट, ट्राइबल्स, वुमेन सब ने बड़ी संख्या में भाग लिया था, ठीक है ना। तो यहाँ से आप इसका आंसर कर देंगे, peasants, tribals and women participate in large numbers. Business federation publish a pamphlet on salt issue. Business federation उसने पब्लिश किया सॉल्ट इशू पे पैम्फलेट भी, जिससे सभी लोग उससे जुड़ गए, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा। तो ये हो गई आपकी आज की बेटा worksheet एंड I hope आपको worksheet क्लियर है। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thanks for watching students. Have a nice day.